अन्मोल हिंदी चैनल के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर किलिक करें जिससे आप पाएंगे सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन हाई फ्रेंड्स वल्कम बेक टू माई चैनल मैं हूँ हरेस और मेरे चैनल का नाम है अन्मोल हिंदी दोस्तो आज मैं आपको विको टर्मरिक डबलू एसो क्रीम के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी रिक्वेस काफी दिनों से आ रही थी दोस्तो बहतर समझ के लिए प्लिस इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में दिये बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे लेटेस वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तो जैसा कि आप यहां देख सकते हैं यह है विको टर्मरिक डबलू एसो क्रीम जो की काफी पुराना और विश्वाशने आयुवेदिक पोड़क है जिसे बरसों से लोग कील, मुहासों और चेहरे की रंगत को गोरी बनाने के लिए यूज करते हैं दोस्तो यह इंडिया का बहुत पुराना आयुवेदिक क्रीम है जिस पर जयातर लोग विश्वास करते हैं आज भी इसे बहुत से सलून में यूज किया जाता है दोस्तो इसे ज्यादा यूज करने का सबसे बड़ा कारण इसमें टर्मरिक है यानि कि इसमें हल्दी है और हमा करते हैं और सबसे अच्छी बात इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है दोस्तो जैसा कि आप यहां देख सकते हैं यह क्रिम इस यल्लो कलर के इस चोटे से काटन में आती है मेरे पास यह 15 ग्राम का क्रिम है जिसका प्राइज यहां 38 रुपीज है आप चाहे तो इस जाएगा आप इसे ओनलाइन भी पर्चेस कर सकते हैं जिसकी लिंक में निचे डिस्कुप्रिशन में दे दूंगा जहां से आप इस क्रिम को खरिच सकते हैं वहीं दोस्तों हम इसके इंग्रेंस की बात करें तो आप यहां देख सकते हैं इसमें मुख्य रूप से टर्मरिक लोंगा और रीजम पाउडर डाला गया है दोस्तों यह नोन ग्रेशी बेस है जिसे इसकीन में लगाने पर इसकीन चिपचिपा या ओईली नहीं लगता है दोस्तों अब मैं यह क्रिम आपको दिखा देता हूँ दोस्तों जैसा कि आप यहां देख सकते हैं यह क्रिम इस छोटे ट्यूब पैकेजिंग में आता है जो एकड़म ट्रेवल फ्रेंडली है और इसकी पैकेजिंग भी एकड़म परफेक्ट है इसमें क्रिम के कहीं से भी लिकेज होने का कोई डर नहीं रहता है आप इसे कहीं पर भी कैरिक कर सकते हैं ले जा सकते हैं ये एकदम ट्रेवल फ्रेंडली है दोस्तो जैसा कि आप यहां देख सकते हैं ये क्रिम एकदम यल्लो कुलर का दिखाई देता है जिसमें से strong turmeric powder जैसी इसमें लाती है जो मुझे पसंद है जो साइद आपको भी पसंद आएगी दोस्तो इसका ये soft creamy texture है जिसे skin में लगाने पर ये क्रिम इसकीन में जल्दी से फेल जाता है और कुछ सेकेंड मसाज करने पर ये बहुत जल्दी सकीन में अबसर्बी हो जाता है दोस्तो ये non-gracy cream है जिसे लगाने पर इसकीन चिपचिपा या oily नहीं लगता है दोस्तो इसे लगाने के बाद इसकीन एकदम dry हो जाती है और इसकीन एकदम soft smooth feel होती है दोस्तो अगर आपकी oily skin है तो आप Vico turmeric WSO cream यूज़ करें अगर आपकी skin dry है तो आप सिर्फ Vico turmeric cream यूज़ करें वो आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो इस cream के best result के लिए आपको इसे दिन में दो बार लगाना चाहिए आप इसे night and daytime यूज़ कर सकते हैं दोस्तो विको turmeric WSO cream का उपयोग skin infection boils यानि फोड़े फुन से और acne pimples में भी किया जा सकता है आप इसे जले कटे जगों पर भी लगा सकते हैं दोस्तो ये हल्दी का cream है और हल्दी ये एक antiseptic होता है जो जले कटे को बहुत जल्दी ठिक करता है दोस्तो इस cream को daily use करने से रंगत दिन परती दिन खिल जाती है चहरे में एक चमक सा दिखाई देने लगता है दोस्तो ये रंगत सफा करने में बहुत सायक है लेकिन आप इससे दूज जैसा गोरापन चाहते हैं तो ये cream उतना गोरा नहीं बना सकता ये सिर्फ आपकी रंगत को पहले से थोड़ा निखार सकता है दोस्तो इसके best result के लिए आपको ये cream minimum 3-6 month यूज़ करना चाहिए तो ये था हमारा review ये review आपको कैसा लगा हमें जरूर बताइए अच्छा लगा हो तो like करे, share करे, subscribe करे और bell icon and all notification को जरूर किलिक करें जिससे की new product की notification आपको सबसे पहले मिल सकें Thank you उयाक, तो ये ये लगा हमें हमारा चाहिए